आज की रो तो हो गए और बहुत ही अमेजिंग रो थी मतलग कुछ कुछ हमें अमेजिंग मुमेंट्स हमें दिखा दिखा दिया हमें एज स्टाल्स वर्जस यहां पर रैंडी ओर दूनों हमारे फेवरेट सूपरशार है और दोनों को लड़ते वे देखे मजा आ गया दूस सब्सक्राइब बात कर रहे थे कैसे सर्वाइवर सीरीज में बहुत असानी से वो जीत गए लिगे लिगे यहां पर कहते हैं अगला जो ड्रो मेंगेंटायर के लिए यहां पर चैलेंजर होगा जो चैंपेंशिप के लिए लड़ेगा वो कौन होगा तो सारे अपनी दावेदारी यहां पर रख रहे होता है एज स्टाल्स कहते है मैं तो टीम का कैप्टिन तो मुझे होना ही चाहिए लेकिन ऐसा सब्सक्वर्णीनि यहां पर हमें मैज दिखने वाले थे लिए यहां पे हमें दिखाए दिया था न्यूडे वर्जस हट बिसनस का मैच और और थोड़ा अजीब साम थोडी कै dragonते क्या अग्या उसके बाद यहां पर दो बीजक्स एकlaf प्याम पहर और नी घ्यांपीश्टी जो था मैट्रिडल वर्जे शेमस का और यहां पर मैने तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर लिया था क्योंकि मैच में शेमस थे मुझे लग बहुत ही अमेजिंग मैच हो गया यहां पर मैट्रिडल जीत गए और हुआ कि शेमस को जा रोल करके यहां पर पिन कर दियो और यहां पर जीत गए तो यहां ठीक था कि मैसा मैसा भी नहीं कहूंगा कि बहुत ही बिकार था नॉर्मल सा मैस तो ज्यादा एंटेटेनिंग नहीं था इसलिए थोड़ा सा एंटेटेनिंग भी रहते हैं अगर आपको सही बत हो तो फायर फ्लै सेग्मेंट थोड़ा बहुत यहां पर ठीक ठाक लगने लगे पहले मिर को बहुत अजीब लगता था और यहां पर बात भी करते हैं कि अलेक्सा का यहां पर आगे मैच होगा यहां पर निकी क्रॉस के अगेंस तो उसके बार में थोड़ी बहुत बात करते हैं तो सेग्मेंट भाप भी खतम हो जाता है एक बात लेकिन यहां पर होता है कि उसके बाद धाट खैक करते हैं तो यहां पर भी शेयना बि'. भी उनका फेड़ेट काम है लेकिन आपको बचा ली ते लिना पता नहीं क्या हो जाता लाना को बचाने के बाद हमें याप मिल्दाब काफी यह पर लड़ाई होते है उसके बाद में अलग मैस दिखाए ते ते अपना अच्छा मैश था यहां पर मैच में क्या होता है ऑसका पिन गर देते हैं शेना विलरू अब लोग जीट जाते हैं तो यह मैच भी खतम हो जाता है अगला मैच आप दिखे देते हैं के लिए वर्सेज बॉबी लैश्ली का बॉबी लैश्ली का अगर मैच में है तो अमेजिंग यहां पर मुवमेंट्स होने थे और के ली बहुत ही अगला मैच आपे दिखे देते हैं निकी क्रॉस वर्सेज अलेक्सा जो कि मैने आपको भी फायर फ्लाइफ अनौस वाले सेग्मेंट में भी बताया था कि उन दोनों का मैच होने वाले वो लोग बात भी करते हैं तो अलेक्सा ने यहां पर असानी से जीत हाजिल कर ली निक उसके बाद हमें में इवेंट में तो इन दोनों को मैच में देखके तो मज़ा आ गया लेकिन एक प्रॉब्लम मुझे यहां पर प्रॉब्लम लगी इंटरप्ट वाली प्रॉब्लम डवली सालों से देता है और अच्छे का से मैच का काम खराब करता है वो पहले ऐसे मैच अच्छे का से मैच आगे जा के बड़े इवेंट में तो यह तो यहां पे प्रॉब्लम माच में तो यह थोड़ शेयूंग कर रहे होते हैं तो दूसरी बार फीजिक बचते है और इस बाद जब यहां पर लाइट सौन होती तो रेंडियोटन देखते कि उनके बिल्कुल पीछे ही फीर्ड खड़े और उनके बाद उसके बाद यहां डर लग जाता है राइंडियोटन का मुझे नहीं बता क्या हुआ एकदम से राइंडियोटन की ऐसे हालत खराब होगे उसके बाद अगली राइंडियोटन की फाइड़ा उठाले जो कि यहां फिनोमेनल वन है उन्होंने यही किया मुझे का फाइड़ा उठाया फिनोमेनल फोरा में यहां पर लगा दियो और आसानी से यहां पर एजस्टाइल्स जीत गए ठीक था की मैस था यहां पर इसमें दो मजा आएगा अगले राह में तो बाई मैंने इस राह कि आपको सारी हाईलेट्स बता दी सारी बात आपको बता दी आ जो बात है आपको पता हुने चैनल पर नहीं आगे तो सब्सक्राइब अले बतन को जरूर दभाहिएगा कुछ कोशन ओनी पर नए बिलकुल मत भूल